दोस्तो, अमरूद के फल से होने वाले स्वास्तिय लव के बारे में आप तर्द घुर सुना हूए है लेकिन क्या आ अप इसके पत्य के वशुदिये गुनों के बारे में जानते हैं? जी हाँ, आप अमरूद की पत्य वैंतियों को किसी भी तरह से कम न समझे Northwest इसके सेवन से कई सेहत समद्धी परशानिया चुटकियों में दूर की जा सकती हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको अमरोद के पत्तों के फाइदे, उप्योग और और कई तरह की एहम जानकरियां देंगे। अगर आप भी अमरोद के पत्तों के फाइदों के बारे में जानना चाहते हों, तो इस वीडियो को शुरूर से लेके आन तक जरूर देखिए। इसे सुनने के बाद और इसे देखने के बाद अमरोद के पत्ते इस्तिमाल करने से खुद को रोक नहीं पाएंगे आप। तो चलिए जानते हैं, अमरोद के पत्तों के फायदों के बारे में। इससे वजन को कम करने में मदद मिलती है। Diabetes, अमरोद की पत्यों में मजूद Phenolic Yogic रक्त करा के इस्तर को नियंतित करने मदद करता है, अमरोद के पत्यों के सेवर से लीपीड में भी कमी दर्ज किये गई है, इसके सेवर से प्रोटीन Glycation को भी कम किया जा सकता है, यह शिरीर में मजूद शोगर के इस्तर को नियंतित किया जा सकता है, ऐसा भी कहा जाता है कि अमरोद की पत्यों में Anti-Diabetic वर होते हैं। Colesterol अमरोद के पत्यों के सेवर से लाजमा कोलेस्ट्रों का स्तर कम होता है, इसमें मुझूद तत्व, शोगर की उच मात्र को भी कम करने मदद करते हैं, जिससे कोलेस्ट्रों को रोकने मदद मिलते हैं। Dengu Bukhar अमरोद के पत्यों में डेंगो के लिए फायदेमान हैं, यह प्लेट्स बिलाने मदद करते हैं और अक्ट स्तराव से आपको बचाते हैं। Dairia अमरोद के पत्यों में डाइरिया ठीक करने को भी पाय जाती है। Dairia में अमरोद की पत्यों के मदद से स्पर्म काउंट को भी बहतर किया जा सकता है। और साथी प्रजनलिक शम्तम को बढ़ाने में भी अमरोद के पत्यों को सक्षम माना गया है। Ghaav और Infection अमरोद के पत्यों में मजूद पोशिदे गुनों की वज़े से ये घाव को भनने में मदद करते हैं। Dairsalis में मजूद रोगानू रोधी गुन घाव और Skin Infection से समंदिते बैक्टिया से जड़ने बहुत फायदेमंद हैं। पाचन अमरोद के पत्यों को पाचन तंतर के लिए अच्छा माना गया है। इसमें मुझूद Anti-Bacterial और Anti-Microbial गतिविदी आपको और अरगानू और अन्य जिवानूं से बचाने में मदद करती है। अमरोद की पत्यों ऐसी Gastering Enzyme को बनाती हैं जो पाचन की किरिया मदद करती हैं और शरीर में पोशी ततों में सुधार करती है। ब्रोकाइट्स अमरोद की पत्यों का इस्तिमाल ब्रोकाइट्स के लिए किया जा सकता है। दरसल ब्रोकाइट्स के दुरान शुवास नली में जलन और सुजन आ जाती है। ऐसे में अमरोद की पत्यों में मजूद Anti-Infirmatory गुर्द आपको अस्त्मा के दोरे, खांसी वे फंगस के कारण होने वाले रोगों के साथ ही ब्रोकाइट्स से भी बचाती हैं। दात दर्द, गले में खराश और मसूडों के लिए। अमरोद के पत्तों में मजूद Anti-Infirmatory और Anti-Microbial गुरों की वज़े से दात दर्द को भी ठीक करने मदद मिलती है। इसके अलावा बंद गले और जबड़े की सुजन में भी अराम आता है। कैंसर दोस्ता हमरोद के पत्तों में Anti-Tensor गुल पाय गये हैं। अगर हम नेवित रूप से सोगड़ा मरोद के पत्तों से बना काड़ा पीती हैं। तो पेट और फेफड़ा की टैंसर से बचा जा सकता है। इसके अलावा मरोद के पत्ते से टैंसर के मरीजों में डी एने और अन्ने कोश्काओं को कुछतिक रस्त होने से भी बचाए जा सकता है। अलर्जी अमरोद के पत्तों में Anti-Allergy गुल पाय जाती हैं। या श्री इरने होने वाली अलर्जी को कम करने मज़र करते हैं। मुहासे और काले दबे का उप्चार दोस्तों इसके लिए अमरोद के 10-12 पत्तों को पानी की कुछ बुहदों के साथ ब्लेंडर पीस लें। अब इस पेष्ट को अपने चेहरे पर लगा लें। पेष्ट के सुखने के बादे से धो लें। आप रुजाना इस परक्रिया को दोरा सकते हैं। इस से अप्टेट मुहासे और काले धबे ठीक हो जाएंगे। खुजली खुज़ी के लिए आप अवश्कितान सारा मरोद के पत्तों को पानी की साथ महीन पीस लें। इसका लेप त्यार होने के बादे से खुजली से परभावित जगा पर लगाएं। खुजली ठीक ना होने के तक इस प्रगरा को दोराते रहें। आप इस खुजली एकदम ठीक हो जाएं। अंटी एंजिंग दोस्तों मरोद के पत्ते तवचा समंद सारी परशानियों को छुटकारत दिलाने मरद करते हैं। इसके लिए सबसे पहले इसका पेश्ट बनाने के लिए एक जार में मरोद के मुठ्छी बर पत्ते पर पानी डाले। आप इसे एक बिलांडर में डालकर पीज लें। इस पेश्ट को रुजाना पर चेहरे पर लगाएं। इसके लावा आप इसे फ्रेश्ट टोनर के रुप में इस्तिमिल कर सकते हैं। आप अमरूद के पत्तों को उबालकर काड़ा भी बना सकते हैं। और इसके ठंडा होने के बाद रूज की मदद से चेहरे पर लगा लें। तो दोस्तों ये थे वरूद के पत्तों के फाइदें। अमीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जुरूर करें। ताकि वह भी इसका फाइदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने मतफ़ूर। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारी लेकर आते रहेंगे। तो जुड़े रहें मेडिय अपडेर्स के साथ नमशकार धनेवाद।